नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान के अंदर 2019 में सऊदी अरेबिया के राजा आए थे। उस समय पर उन्होंने पाकिस्तान के साथ में 21 बिलियन डॉलर का एमओयू साइन किया था, जिसके तहत सऊदी अरेबिया पाकिस्तान के अंदर लगभग 21 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करने वाला था। इस 21 बिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट में से एक इन्वेस्टमेंट था 10 बिलियन डॉलर का, जिसके तहत ग्वादर पोर्ट के अंदर सऊदी अरेबिया की Aramco कंपनी के द्वारा 10 बिलियन डॉलर को इन्वेस्ट करके एक रिफाइनरी खोली जाएगी। पाकिस्तान की लार्जेस्ट ऑयल रिफाइनरी खोली जाएगी। इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट देख के पाकिस्तान की आंखें चमक उठी, क्योंकि पाकिस्तान को इस इन्वेस्टमेंट की बहुत डायर नीड थी, क्योंकि पाकिस्तान पिछले दो दशकों से कोई नई ऑयल रिफाइनरी नहीं खोल पाया है, जिसके बाद पिछले दो दशकों से पाकिस्तान की आबादी एक तरफ बढ़ रही है, वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर ऑयल को रिफाइन करने की कैपेसिटी लगभग स्टेगनेंट है, जिसके कारण से पाकिस्तान को अभी चाहिए कि कोई एक बड़ी रिफाइनरी खोले। यहां पर मैं आपको डाटा के रूप में बताऊं तो पाकिस्तान की पिछले दो दशकों से ऑयल को रिफाइन करने की कैपेसिटी केवल 20 मिलियन मैट्रिक टन की है। वहीं दूसरी तरफ इसमें से भी पाकिस्तान केवल 11 मिलियन मैट्रिक टन तक का ही ऑयल जो है वो रिफाइन कर पाता है, जबकि पाकिस्तान की अभी नीड 33 मिलियन मैट्रिक टन की है। ऐसी कंडीशन में पाकिस्तान को चाहिए कि कोई 20 मिलियन मैट्रिक टन तक की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए इन्वेस्टमेंट हो जाए। वही Aramco कंपनी जो है वो पाकिस्तान के अंदर करने वाली थी, जिसके कारण से पाकिस्तान बहुत खुश था, क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी दूसरी तरफ डाउन जा रही थी। ऐसी कंडीशन में इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान की इकोनॉमी को बूस्टअप देने में काफी था। वहीं सऊदी अरेबिया के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम लोग देखें तो 2019 तक पाकिस्तान की इकोनॉमी काफी अच्छी थी, जिसके कारण से सऊदी अरेबिया भी इंटरेस्टेड था पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करने के लिए। बट 2019 के बाद पाकिस्तान में अलग-अलग इवेंट हुए, जिसके बाद में पाकिस्तान की इकोनॉमी डाउनफॉल होने लगी। वहां पर न केवल इकोनॉमिक क्राइसिस बल्कि political crisis, even natural crisis, flood और अर्थक्वेक के रूप में आया, जिसके कारण से सऊदी अरेबिया थोड़ा घबरा गया कि यार अब पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्ट करें या नहीं करें। 2023 तक सऊदी अरेबिया ने इस इन्वेस्टमेंट के ऊपर कुछ भी नहीं कहा। इवन सऊदी अरेबिया का सबसे बड़ा कंसर्न था सिक्योरिटी क्राइसिस, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर तहरीक तालिबान पाकिस्तान द्वारा लगातार अटैक किए जाना है, जिसके कारण से आतंकवादी गतिविधियां पाकिस्तान के अंदर बढ़ रही है, आतंकवादी अटैक पाकिस्तान के अंदर बढ़ रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ ये जो प्रोजेक्ट था ये था ग्वादर पोर्ट के ऊपर, जो कि बलूचिस्तान में आता है, जो कि one of the most unstable province है पाकिस्तान की, जहां पर चाइना पहले ही चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के तहत इन्वेस्ट कर रहा है और कई सारे चाइनीज लोगों के ऊपर बलूचिस्तान के लोगों के द्वारा अटैक किया जा रहा है। थोड़े ही समय पहले आपको याद होगा दो चाइनीज इंजीनियर के ऊपर बलूचिस्तान के लोगों के द्वारा अटैक कर दिया गया था। उसके पहले भी आपको याद होगा तो चाइनीज वर्कर के कॉन्वॉय के ऊपर बॉम्ब ब्लास्ट कर दिया गया था पाकिस्तान के अंदर। ऐसी कंडीशन में सऊदी अरेबिया को भी डर था कि यार अगर हम लोग रिफाइनरी खोलेंगे तो हो सकता है कि हमारे वर्कर के ऊपर भी पाकिस्तान के अंदर अटैक हो, और इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट करने के बाद में उस रिफाइनरी पे ही अटैक हो जाए तो ऐसी कंडीशन में सऊदी अरेबिया को बहुत बड़ा नुकसान होने वाला था, जिसके कारण से सऊदी अरेबिया थोड़ा डर डर के नहीं चल रहा था और कुछ भी नहीं कह रहा था। वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान के जो प्राइम मिनिस्टर है वो सऊदी अरेबिया के पीछे पड़ गए थे कि भाई कैसे भी करके पाकिस्तान के अंदर ये रिफाइनरी खोलो। जिसके बाद पाकिस्तान ने कुछ ऐसे वादे किए जिसकी वजह से सऊदी अरेबिया को इस रिफाइनरी प्रोजेक्ट के लिए हाँ कहना पड़ा। पाकिस्तान ने सबसे पहला वादा किया कि 40 से 45 प्रतिशत तक इस रिफाइनरी प्रोजेक्ट का इन्वेस्टमेंट का पैसा पाकिस्तान खुद देगा, बचा हुआ 50 से 55 प्रतिशत सऊदी अरेबिया। हालांकि ये भी ज्यादा ही है, पर फिर भी कहीं ना कहीं सऊदी अरेबिया की रिस्क कम हो जाती है, क्योंकि सरकार भी पैसा लगाए तो सरकार जो है वो सिक्योरिटी की जिम्मेदारी लेगी। वहीं यहां पर पाकिस्तान द्वारा यह भी प्रॉमिस किया गया कि अगले 20 साल तक पाकिस्तान इस रिफाइनरी से कोई भी टैक्स वसूल नहीं करेगी। जिसके बाद डिसाइड हुआ कि ये सऊदी अरेबिया के द्वारा ग्वादर पोर्ट के अंदर एक रिफाइनरी खोली जाएगी, जो कि लार्जेस्ट रिफाइनरी होगी पाकिस्तान की, जिसकी कैपेसिटी होगी हर रोज 450,000 बैरल ऑयल को रिफाइन करने की। इसे अगर मैं सालाना बताऊं तो ये लगभग 20 million metric ton per annum के ऑयल को रिफाइन करने की कैपेसिटी रखने की रिफाइनरी है, जो कि पाकिस्तान के रिक्वायरमेंट को बिल्कुल परफेक्टली सूट करती है। हालांकि इस रिफाइनरी के अंदर जो ऑयल प्रोड्यूस होगा उसका 60% सऊदी अरेबिया ले जाएगा और 40% चाइना, नेपाल, श्रीलंका और पाकिस्तान आपस में बांटते रहेंगे। अब ये चार देश कहां से आए, तो ये चार देश जो है वो ऑब्वियसली 40 से 45% पाकिस्तान कहां से लाएगा, तो वो इन देशों से वसूल करेगा कि भाई साहब तुम पैसा दे दो, तुमको भी ऑयल दे देंगे, इस तरीके से। तो वो चीजें यहां पर हम लोगों को देखने को अभी तक मिल रही थी। साथ में सऊदी अरेबिया पाकिस्तान के ऊपर काफी ज्यादा डिपेंडेंट है अपने मिलिट्री पर्पसेस के लिए। ऐसी कंडीशन में अभी तक सऊदी अरेबिया पाकिस्तान को नाराज नहीं करना चाहता था। क्यों? क्योंकि सऊदी अरेबिया की आर्मी को पाकिस्तान ट्रेन करता है। आप कहोगे अरे पाकिस्तान की आर्मी इतनी मजबूत हो गई क्या कि सऊदी अरेबिया की आर्मी को ट्रेन करने लगी है। मिडिल ईस्ट के अंदर पाकिस्तान एक सिक्योरिटी प्रोवाइडर है, क्योंकि पाकिस्तान एकमात्र ऐसी इस्लामिक कंट्री है जिसके पास में न्यूक्लियर वेपन है, जिसलिए पाकिस्तान की इंपॉर्टेंस इस्लामिक देशों के अंदर बढ़ जाती है, जिसकी वजह से पाकिस्तान जो है वो सऊदी अरेबिया की आर्मी वगैरह को ट्रेन करने का काम करता है। इसी कारण से पाकिस्तान की आर्मी और सऊदी अरेबिया के रिलेशन काफी क्लोज है, और उसी रिलेशन को ध्यान में रखते हुए यहां पर जबरदस्ती सऊदी अरेबिया को हां करना पड़ा था। हालांकि अब सऊदी अरेबिया का स्टैंड जो है वो चेंज होते हुए दिखाई दे रहा है। वो कैसे हो रहा है उसे मैं शुभेंद्र सिंह चौहान इस सेशन के अंदर चर्चा करूंगा, बट उसके पहले आप लोग मेरे साथ में एसआरसी टेन Telegram ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। मेरे क्लास की अपडेट, पीपीटी, पीडीएफ सब कुछ आपको हमें मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आप लोगों को यूपीएससी सीएससी की तैयारी करना है तो Unacademy के ऑफलाइन सेंटर जो है वो खोले जा चुके हैं, जो कि दिल्ली के अंदर Mukherjee Nagar और करोलबाग में है और Prayagraj के अंदर Civil लाइंस के अंदर। अगर आपको चाहिए कि आप ऑफलाइन क्लासेस के अंदर पढ़ना चाहते हो तो आप इन सेंटर के अंदर विजिट कर सकते हो। इनका एड्रेस मैंने यहां पर बताया हुआ है।
याद रखना 30 नवंबर से बैचेस शुरू होने वाली है और 35% तक का डिस्काउंट मिलेगा अगर आप S R C ten code use करोगे तो। और अगर आप अभी घर पे बैठे हो, प्लान कर रहे हो या तो दिल्ली जाऊं या प्रयागराज जाऊं या कोई ऑफलाइन क्लासेस अटेंड करूं, बट उसके पहले ही कोई सी क्लास ज्वाइन करूं, मेरी सारी क्वेरी वगैरह रिजॉल्व हो जाए, तो आप घर बैठे ही इंक्वायरी कर सकते हो। नीचे मैंने गूगल फॉर्म एक पिन किया हुआ है, उस गूगल फॉर्म को क्लिक करना, उसे खोलना, उसके बाद में उसको फिल आउट कर देना, हमारी टीम आपको रीच आउट करेगी, आपकी सारी क्वेरी को रिजॉल्व करेगी, उसके बाद आप एक इन्फॉर्म डिसीजन ले पाओगे। चलिए दोस्तों, अब समझने का प्रयास करते हैं यहाँ पे हो क्या रहा है। देखो, सऊदी अरेबिया के लिए पाकिस्तान इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि पाकिस्तान एक सिक्योरिटी प्रोवाइडर है, बट अब पाकिस्तान को रिप्लेस करता हुआ दिखाई दे रहा भारत, क्योंकि भारत एक मजबूत राष्ट्र है और नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनना चाहता है, खास रूप से मिडिल ईस्ट के देशों के लिए, जिसके कारण से सऊदी अरेबिया और भारत के रिलेशन मजबूत हो रहे हैं। जिसी की वजह से आप देखोगे तो सऊदी अरेबिया के रिलेशन पाकिस्तान से अब कमजोर होते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि पाकिस्तान के साथ में रिलेशन क्या था, सऊदी अरेबिया पाकिस्तान को पैसे देता था जब भी इकोनॉमिक क्राइसिस आता था, जब भी पैसे की जरूरत लगती थी। इवन पिछले साल भी आपको याद होगा तो दो बिलियन डॉलर का बेल आउट सऊदी अरेबिया के द्वारा पाकिस्तान को दिया गया था। ये क्यों देता था पाकिस्तान को? ताकि पाकिस्तान सिक्योरिटी प्रोवाइड करे सऊदी अरेबिया को, क्योंकि सऊदी अरेबिया जिस लोकेशन पे है वो काफी अनस्टेबल लोकेशन है, क्योंकि मिडिल ईस्ट आ जाता है एक तो, जहां पर ऑलरेडी इंस्टेबिलिटी है, वहीं दूसरी तरफ पायरेसी का कंसर्न वहां पर देखने को मिलता है। इसके कारण से पाकिस्तान सऊदी अरेबिया के लिए इंपॉर्टेंट था। मतलब एक सिंपल रिलेशन था एक्सचेंज का कि तुम हमें सिक्योरिटी प्रोवाइड करो, जब भी तुम्हारे यहाँ पे इकोनॉमिक क्राइसिस आएगा हम पैसे देंगे। वहीं पाकिस्तान वो सिक्योरिटी प्रोवाइड करने में भी बहुत सफल रहा नहीं है। ऐसी कंडीशन में सऊदी अरेबिया को देखना पड़ा भारत की तरफ, जो अच्छी सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकता है, जिसको इतने पैसे की आवश्यकता भी नहीं, बार बार बेल आउट की जरूरत नहीं पड़ेगी, जहां पर इकोनॉमी थोड़ी मजबूत है और इवन आने वाले समय में एक मजबूत राष्ट्र के रूप में यह देश उभर के आएगा। इसी कारण से आप देख सकते हो कि पाकिस्तान के साथ में रिलेशन सऊदी अरेबिया के धीरे धीरे करके कमजोर होते हुए दिखाई देंगे। कुछ हेडलाइन है, कुछ न्यूज आर्टिकल है, उसे देखना। 2020 के अंदर सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान को साफ मना कर दिया था कि हम लोग डेफर्ड पेमेंट पे आपको ऑयल ऑयल सप्लाई नहीं करेंगे, पहले पुराना पेमेंट करो फिर ऑयल लो। इवन एक वीडियो रिसेंटली रिलीज हुआ था जहां पर कैमरे में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री कुछ कह रहे थे सऊदी अरेबिया के किंग को, और सऊदी अरेबिया के किंग उस कैमरे के अंदर ये कहते हुए कैद हो गए कि अब हम तुम्हें और पैसा नहीं देंगे। इंग्लिश में था वो कि we won't give you more money. वो चीज हम लोगों को देखने को मिल रही है, यानी कि क्लियरली अब सऊदी अरेबिया जो है वो पाकिस्तान को इजी मनी देने से मना कर रहा है, जो क्लियरली दर्शाता है कि सऊदी अरेबिया की डिपेंडेंसी अब पाकिस्तान के ऊपर कम हो रही है। जबरन ये ऑयल रिफाइनरी के ऊपर उसे खर्चा करने की जरूरत नहीं है। ऐसी कंडीशन में आप क्लियरली यहां पर न्यूज आर्टिकल देख सकते हो कि अब ये सऊदी अरेबिया का जो रिफाइनरी प्रोजेक्ट ग्वादर पोर्ट के अंदर आने वाला था वो भी उलझुलून में दिखाई दे रहा है, क्योंकि Aramco कंपनी के द्वारा क्लियरली कह दिया गया है कि अब सऊदी अरेबिया को इतना ल्यूक्रेटिव नहीं लग रहा है इस रिफाइनरी के अंदर निवेश करना। जिसके बाद नए नियमों के तहत इन्होंने कहा है कि 10 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, केवल 1.5 बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेंगे। वो भी कब करेंगे? एक्चुअल में जब 10 बिलियन डॉलर का सऊदी अरेबिया की Aramco कंपनी इन्वेस्ट करती तो वो तीन स्टेज में करती, अब 1.5 बिलियन डॉलर का ही इन्वेस्टमेंट करेगी, वो भी थर्ड स्टेज में। पहली दो स्टेज को पाकिस्तान को खुद को डेवलप करना पड़ेगा, तब जाके थर्ड स्टेज के अंदर सऊदी अरेबिया इन्वेस्ट करेगी। ये चीज अभी रिसेंटली Aramco कंपनी द्वारा कही गई है, यानी कि वो जो ऑयल रिफाइनरी वाला प्रोजेक्ट है वो पूरी तरीके से पाकिस्तान के अंदर फेल होता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि सऊदी अरेबिया के रिलेशन अब पाकिस्तान के साथ में बेहतर तो हैं पर उतनी डिपेंडेंसी नहीं है जितनी पहले हुआ करती थी। इसी कारण से इस बार जो दो बिलियन डॉलर का पैसा दिया गया था वो भी बहुत हाफ हार्टेडली सऊदी अरेबिया द्वारा पाकिस्तान को दिया गया था, क्योंकि सऊदी अरेबिया ने इंतजार किया था कि आईएमएफ जब हां करे उसके बाद ही हम पैसा दें। ये चीज अभी देखने को मिल रही है। वहीं देखो, अब पाकिस्तान के अंदर कुछ भी गलत होता है तो उनकी आदत है वो उंगली उठा देते हैं भारत के ऊपर कि वर्ल्ड कप में अच्छा टीम नहीं खेल रही है, कोई बात नहीं, बीसीसीआई बॉल बदल देती होगी, पिच बदल देती होगी। उनके यहां पर टेररिस्ट मर रहे हैं, कोई बात नहीं, रॉ के ऊपर नाम लगा देते हैं, रॉ मार रही होगी। इस तरीके से उनकी आदत है कि यार कुछ भी हो जाता है वो नाम लगा देते हैं भारत के ऊपर। रिसेंटली इस ऑयल रिफाइनरी के बंद होने पे भी पाकिस्तान नाम लगा रहा है भारत के ऊपर। जब सऊदी अरेबिया की Aramco कंपनी ने इस इन्वेस्टमेंट को कम करने का कह दिया, उस समय पे पाकिस्तान की मीडिया भारत के ऊपर इल्जाम लगा रही कि भारत ये सब करा रहा है। हालांकि इन चीजों का जिम्मेदार हकीकत में भारत नहीं है, इन चीजों का जिम्मेदार पाकिस्तान खुद है, क्योंकि पाकिस्तान ने बड़े समय तक अपना पैसा आतंकवाद के ऊपर लगाया, भारत को कमजोर करने पे लगाया, भारत के अंदर उसकी सॉवरेनिटी इंटेग्रिटी को तोड़ने पे लगाया। जम्मू कश्मीर के अंदर, पंजाब के अंदर इन्होंने खालिस्तान और जम्मू कश्मीर के अंदर आतंकवाद को फंडिंग देने में लगाया, जिसके बाद में आज जब इनके यहाँ पर इकोनॉमिक क्राइसिस आया तो ये कह रहे हैं कि यार हमारे से सारी चीजें छूट रही हैं, सब जा रहा है और सबका जिम्मेदार भारत है। ऐसा नहीं है, अप्रोच गलत है, पाकिस्तान के इंटरनल इश्यूज हैं जिसके कारण से अभी पाकिस्तान से ये इन्वेस्टमेंट छूटता हुआ दिखाई दे रहा है। दोस्तों I hope आपको लेक्चर अच्छा लगा हो। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे रिटर्न कमेंट करना। That's all from my side. जय हिंद, जय भारत।